नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आरके और आप देख रहे हैं RKTRADING। तारीख है दोस्तों 12 अक्टूबर 2020 और यहां पर 13 अक्टूबर 2020 यानी मंगलवार ट्यूसडे के लिए 6 स्टॉक्स को इंट्राडे के लिए सेलेक्ट कर लिया है। उसके इंट्राडे लेवल बताने से पहले डिस्क्लेमर ध्यान से सुन ले, कोई भी पर्सनल बाइंग और सेलिंग की सलाह यहाँ पे नहीं है। ट्रेड करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह मशवरा कर लें, आपके लाभ और नुकसान की जिम्मेदारी चैनल की नहीं होगी। डिस्क्लेमर को दोस्तों ध्यान में रखते हुए सबसे पहला स्टॉक जो सेलेक्ट किया वो है HDFC life का। देखिए HDFC life का ये डेली का टाइम फ्रेम है और डेली के टाइम फ्रेम पे HDFC life 560 से लेकर 63 के आसपास में बार बार ये बाउंस कर रहा है ऊपर ऊपर और नीचे, यानी ये लेवल इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है। इसी लाइन को अगर आगे बढ़ा लीजिए तो ये लाइन आप देखेंगे यहाँ से भी स्टॉक्स ने जंप किया था, तो चांस बनता है वापस से जंप करने का या इस जगह से। तो स्टॉक्स का नाम मैं ऐसे लिख सकता हूँ HDFC life. हालांकि जो जानते हैं उनको यहाँ पता है कि यहाँ पे भी स्टॉक्स का नाम रहता है। तो HDFC life का ये स्टॉक है। इसके बाय लेवल की बात करें अगर हम लोग तो बाय करेंगे हम 567 के ऊपर, बाय अब 567, पाँच सौ सड़सठ रुपये के ऊपर बाय करेंगे और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 563, पाँच सौ तिरसठ का। पहला टारगेट होगा 571, 571, दूसरा टारगेट 575, 575 और तीसरा टारगेट 579, पाँच सौ उनासी रुपये का। अगर सेल की बात करते हैं, नीचे के लेवल 560 को ब्रेक करता है तो सेल करेंगे, 560 के नीचे सेल करेंगे, स्टॉप लॉस 564 का लगाएंगे, 564 का। पहला टारगेट होगा 556, 556, दूसरा टारगेट होगा 552, 552 और तीसरा टारगेट 548, पाँच सौ अड़तालीस रुपये का। शुरू के 5 मिनट ट्रेड को अवॉइड करने की कोशिश करना है, उसके बाद ही अगर स्टॉक बाइंग या सेलिंग लेवल को एग्जीक्यूट करें तो ही ट्रेड करिए। अगर आप बहुत ही एक्सपीरियंस वाले हैं तो 5 मिनट के अंदर भी ट्रेड करना चाहें तो आपकी मर्जी, लेकिन मेरा मानना ये होता है कि अगर थोड़ा सा वॉलेटिलिटी को ऑब्जर्व होने दिया जाए, थोड़ा सा कम होने दिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। तो ये पहला स्टॉक है HDFC life का। बढ़ता हूँ दूसरा स्टॉक्स की तरफ और दूसरा स्टॉक्स का जो नाम है वो आपके सामने में एशियन पेंट का। 15 मिनट का टाइम फ्रेम है। स्टॉक्स का नाम है एशियन पेंट, यहाँ पे लिख देता हूँ एशियन पेंट। 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ट्रायंगल पैटर्न में फंसा है। अगर इस ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होता है तो अच्छा मूवमेंट एशियन पेंट में बनेगा। तो हम बाय करेंगे एशियन पेंट को 2090 के ऊपर, बाय अबव 2090 और स्टॉप लॉस की बात करें तो 2080 का स्टॉप होगा, यानी कि 2080 का स्टॉप लॉस लगाएंगे। पहला टारगेट होगा 2100 का, 2100 का, सेकेंड टारगेट 2110, 2110 का और थर्ड टारगेट 2120, 2120 का। अगर ये नीचे के लेवल सेल साइड की को नीचे की साइड में ब्रेक करता है तो सेल करेंगे, सेल बिलो 2070, 2070 के नीचे सेल और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 2080 का, 2080 का। पहला टारगेट होगा 2060, 2060, दूसरा टारगेट होगा 2050, 2050 और तीसरा टारगेट 2040, 2040 रुपये का।
लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए दोस्तों टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट में आप कॉल प्राप्त कर सकते हैं वहाँ पे। तो ये दूसरा स्टॉक था आपके लिए एशियन पेंट का। बढ़ता हूँ अब तीसरा स्टॉक्स आपके सामने में लेकर आता हूँ और उसका नाम है जेएसडब्ल्यू स्टील का। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर जेएसडब्ल्यू स्टील राउंडिंग बॉटम बना रहा है। मैं यहाँ पे स्टॉक्स का नाम लिख देता हूँ जेएसडब्ल्यू स्टील। तो राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनाने की वजह से सिलेक्शन है, तो बाय करेंगे, बाय अबव 287, दो सौ सतासी के ऊपर बाय करेंगे और स्टॉप लॉस दो सौ चौरासी का लगा लेंगे, 284 का। पहला टारगेट होगा 290, दो सौ नब्बे, दूसरा टारगेट 293, दो सौ तिरानवे और तीसरा टारगेट 296, दो सौ छियानवे रुपये का। हम सेल साइड की बात कर लेते हैं। सेल करेंगे अगर ये नीचे के लेवल को ब्रेक करेगा 282 के नीचे सेल करेंगे, दो सौ बिरासी के नीचे सेल और स्टॉप लॉस 285, दो सौ पचासी का। पहला टारगेट होगा 279, दो सौ उनासी, दूसरा 276, दो सौ छिहत्तर और तीसरा 273, दो सौ तिहत्तर रुपये का। तो ये तीसरा स्टॉक्स आपके सामने में मेटल सेक्टर का जेएसडब्ल्यू स्टील का। बढ़ता हूँ चौथा स्टॉक्स की तरफ में और चौथा स्टॉक्स का जो नाम है वो है आईटीसी का, एफएमसीजी सेक्टर आईटीसी। पंद्रह मिनट का time frame, bearish flag pattern में आईटीसी फंसा हुआ है। इस बियरिश फ्लैग का आउट ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पे ट्रेड होगा। बाय अबव 173, एक सौ तिहत्तर के ऊपर बाय करेंगे और स्टॉप लॉस लगा लेंगे इस कंडीशन में 171, एक सौ इकहत्तर रुपये का। पहला टारगेट होगा 175 बाय साइड में 175, दूसरा टारगेट 177, 177 और तीसरा 179, एक सौ उनासी रुपये का। सेल करेंगे अगर ये नीचे के लेवल को ब्रेक करेगा, सेल बिलो 170, 170 के नीचे सेल और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 172, एक सौ बहत्तर रुपये का। पहला टारगेट सेल साइड में होगा 168, एक सौ अड़सठ, सेकेंड टारगेट 166, एक सौ छियासठ और थर्ड टारगेट 164, एक सौ चौंसठ रुपये का। दोस्तों फर्स्ट टारगेट के पास भी अगर स्टॉक आता है तो ज़रूर अपना 50 टू 70% क्वांटिटी बुक कीजिए, बाकी का स्टॉप लॉस टेल कर सकते हैं। चलिए बढ़ता हूँ चौथा स्टॉक्स की तरफ में और चौथा स्टॉक्स का आपके सामने मैं नाम लेकर आ रहा हूँ और उसका नाम है भारती एयरटेल। तेरा पीछा न छोड़ूंगा सोनिए टाइप का, भारती एयरटेल को बिल्कुल नहीं छोड़ना है। कंटिन्यू मैं इसको पाँच दिन से दे रहा हूँ और ये पाँच दिन से एक दिन मूवमेंट किया ज़बरदस्त, उसके बाद ये फिर से उसी रेंज में ट्रेड करने लग गया है। तो हम लोग इसको अभी छोड़ेंगे बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि बिल्कुल अपने लोअर एंड पे है। तो इस लोअर एंड को अगर ये ब्रेक करके निकलता है नीचे तो तेज़ फॉल करेगा, अदरवाइज यहाँ से बाउंस भी करेगा भारती एयरटेल। दोनों ही चांस बनते हैं। भारती एयरटेल को बाय करेंगे 418 के ऊपर और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 415 रुपये का।
पहला टारगेट होगा 421 421, दूसरा टारगेट 424 424 और तीसरा टारगेट 427 427 रुपये का। सेल साइड की बात करते हैं, अगर ये नीचे के लेवल को ब्रेक करे 411 को तो सेल करेंगे, सेल बिलो 411 और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 414 414 का। पहला टारगेट होगा 408 408, दूसरा टारगेट होगा 405 405 और तीसरा टारगेट 402 402 रुपये का। तो दोस्तों ये पांचवा स्टॉक्स है भारती एयरटेल 13 अक्टूबर 2020 मंगलवार ट्यूसडे के लिए। बढ़ता हूँ छठा और अंतिम स्टॉक्स आपके सामने में लेकर हाजिर होता हूँ और उसका नाम है आपके सामने में इन्फोसिस। आईटी सेक्टर ज़बरदस्त मूवमेंट, बेहतरीन परफॉर्मेंस इन्फोसिस। अब कल देखना इन्फोसिस क्या अपने इस तेजी को बरकरार रख पाता है, क्या इस ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस को ब्रेक कर पाता है। अगर ब्रेक करता है तो हम बाय करेंगे 1140 के ऊपर, बाय अबव 1140 और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 1132 का, यानी 1132 का। पहला टारगेट होगा 1148 1148, सेकंड टारगेट 1156 1156 और तीसरा टारगेट 1164 1164 का। सेल की बात करते हैं, अगर ये नीचे के लेवल 1123 को ब्रेक करता है तो सेल करेंगे, सेल बिलो 1123 और स्टॉप लॉस रहेगा 1131 1131 रुपये का। पहला टारगेट होगा 1115 1115, दूसरा टारगेट 1107 1107 और तीसरा टारगेट 1099 यानी 1099 का। तो दोस्तों ये टोटल 6 स्टॉक्स है तेरह अक्टूबर 2020 मंगलवार के लिए, ट्यूसडे के लिए। लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। अगर वीडियो और एनालिसिस पसंद आए तो लाइक कीजिए, फीडबैक दीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।